Haryana at 9 PM news channel में आपका स्वागत है। आइए आपको कराते हैं खबर से एक ही घर में बारात लेकर पहुंचे सात दूल्हे, लटका मिला ताला। ख़रखौदा में तीन साल पहले भी हुआ था ऐसा। ख़रखौदा बस स्टैंड पर खड़े रह गए थे दस से ज्यादा दूल्हे, नरेला से शादी का दिया था झांसा। बारात लेकर एक के बाद एक सात दूल्हे ही द्वार पर पहुंच गए। हैरान करने वाली बात यह थी कि जब वह वहां पहुंचे, न तो वहां दुल्हन थी, न घर वाले और न ही शादी कराने वाले। मामला मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल का है। भोपाल के कोलार थाने में एक दो नहीं, पूरे सात दूल्हे अपनी शिकायत लेकर जमा हुए थे, जिनकी शिकायत थी कि जब हम बारात लेकर यहाँ पहुंचे तो न तो दुल्हन, न घर वाले और न ही शादी कराने वाले। इन दुल्हों की शिकायत पर कोलार पुलिस ने ठगी कराने वाली संस्था के संचालकों पर धोखाधड़ी का केस दर्ज किया है। संस्था ने इन सभी से शादी कराने के बीस बीस हजार रुपए लिए थे। शादी करवाने का झांसा देकर युवकों से लाखों की ठगी करने वाली संस्था शगुन जन कल्याण सेवा समिति के संचालकों पर कोलार पुलिस ने धोखाधड़ी का केस दर्ज किया है। गरीब लड़कियों को अच्छा रिश्ता दिलाने के बहाने लड़कों को दिखाया जाता था। इन्हीं लड़कियों को दिखाकर वर पक्ष से बीस बीस हजार रुपये रजिस्ट्रेशन के नाम पर वसूले जाते थे। बाद में लड़कियों से कहते थे कि लड़के ने शादी से मना कर दिया। तय तारीख पर जब लड़का बारात लेकर बताए ठिकाने पर पहुंचता तो यहाँ ताला लगा मिलता। जानकारी के मुताबिक महगांव भिंड निवासी 35 वर्षीय केशव बघेल गुरुवार को बारात लेकर आए तो शादी वाले घर पर ताला लगा मिला। यहाँ न तो दुल्हन थी और न ही परिवार वाले। टीआई चंद्रभान पटेल के मुताबिक शादी तय कराने वाले शगुन जन कल्याण सेवा समिति के दफ्तर पर भी ताला था। परेशान होकर केशव कोलार थाने पहुंचा तो यहाँ पहले से छह दूल्हे और उनके परिजन अपनी अपनी शिकायत दर्ज करवा रहे थे। केशव के बहनोई जगदीश तीन महीने पहले भिंड गए थे। बस स्टेशन पर उन्हें शगुन जन कल्याण सेवा समिति का पर्चा मिला। इसमें चार लोगों के नाम और नंबर दिए गए थे। पर्चे में दावा किया गया था कि समिति गरीब बच्चों की शादी कराती है। पर्चे पर दिए नंबर पर बात करने पर एक महिला ने कॉल रिसीव किया। महिला ने अपना नाम रोशनी तिवारी बताया। उसने रिश्ते के लिए कोलार के विनीत कुंज स्थित ऑफिस बुलाया। जगदीश ने बताया कि 16 जनवरी को दोपहर वे ऑफिस पहुंचे, उन्हें 25 वर्षीय लड़की दिखाई गई। इसके बाद रिश्ता तय हो गया था। रोशनी ने लड़की को अपनी बेटी बताया था। समिति ने शादी कराने के नाम पर बीस हजार रुपये लिए थे। केशव जब कोलार में बताए पते पर पहुंचा तो वहां ताला लगा मिला। उन्होंने रोशनी और उसके साथियों को कॉल किया, लेकिन सभी के फोन बंद थे। समिति के ऑफिस में भी ताला लगा था। थाने पहुंचने पर छह दूल्हे शिकायत करते मिले। दुल्हों में दो आगरा, एक शिवपुरी और एक भिंड का था। शेष दूल्हे बिना शिकायत करे ही वापस चले गए।
रिंकू, कुलदीप और रोशनी तिवारी नाम के लोग इस रैकेट को चलाते थे। ये लोग शादी की उम्र की गरीब लड़कियों की तलाश करते थे। वे बिना दहेज के अच्छे घर में शादी करवाने का झांसा देते थे। लड़की को वर दिखाने के बहाने लाते थे। बाद में रिश्ता रद्द करने की बात कहकर लड़की वालों को मना कर देते थे। जानकारी है कि कुलदीप तिवारी और उसकी पत्नी रोशनी तिवारी शगुन जन कल्याण सेवा समिति संचालित करते हैं। रोशनी लड़की की मां बनती थी, रिंकू सेन संस्था का कर्मचारी बनता था। रोशनी तिवारी लड़कियों की मां बनकर फरियादियों को ठगती थी। इसमें लड़का और लड़की तो सच्चे होते थे, लेकिन बाकी सब कुछ झूठ होता था। बता दें कि पुलिस ने संस्था के संचालकों के खिलाफ मामला दर्ज कर जांच शुरू कर दी है। आप सभी ख़रखौदा शहर वासियों को सूचित किया जाता है कि शहर ख़रखौदा का प्रॉपर्टी टैक्स सर्वे का कार्य पूरा हो चुका है। जिस किसी भी व्यक्ति को कोई दावा व आपत्ति है तो वह दिनांक 22 मार्च 2021 से 5 अप्रैल 2021 तक ऑनलाइन पोर्टल www.pmsharyana.com पर तथा ऑफलाइन नगरपालिका ख़रखौदा के कार्यालय में मिल्कियत से संबंधित दस्तावेज सहित अपना दावा व आपत्ति जमा करवा सकता है। लगातार खबरों से अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।